कि सरकारों के बदल जाने से विवस्थाएं बदल जाती है क्या वाकई सरकारों के बदल जाने से हक अधिकार मिल जाया करते हैं और क्या वाकई किसी सक्ता में बहुत सारे लोगों का बने होना ही हक और अधिकार मिलने की गारंटी है तो मेरा मन कहता है मैं कहो नहीं और ये बात मैं जोद देकर इसलिए कहना चाहता हूँ कि मैं लुहिया करपूरी और शहीद जग्देयों का वैचारी क्षिश्य हों और करपूरी कहा करते थे कि वैचारी तोर पर घ्रश्ट और पतित लोग किसी भी समाज का भला नहीं कर सकते हैं वो चाहे किसी भी समुदाय से आते हो ये काफी नहीं है कि हमारे समुदाय के लोग कुछ भी करके कुछ भी कहके और किसी भी तरीके से सप्ता में बने रहें और ये बात मुझे चीफ का रिश्लिय कहनी पर रही है कि बिहार में सब्ता परिवंतन के 24 घंटे के भीतर बज़र्ग और बीमार लालु प्रसाद यादो को एडी के हेड़ कौटर में बुलाया गया और इसका पाप मिटीश कुमार और सम्राच चोधरी को अपने माथे पर लेना ही होगा चाहे वो किसी भी जाती हो समुदाय से आते हैं वैचारिक तोर पर बैमान लोग हमारी नुमाइंदगी करने का दावा करते हैं और इस दावे में शरीक होकर हमारी तरह के लोग भ्रस्ट नहोते हुए भी उस भ्रस्टाचार में शामिल हो जाते हैं यह समझना पड़ेगा और समझना इसलिए पड़ेगा कि आज हम उस मुगाने पर खड़े हैं जहां हम विचार और सत्ता में से एक को साफ साफ चुनना पड़ेगा और मैं जोद देकर कहना चाहता हूं कि अपने विचारों को बचाकर आप सत्ता फिर भी हासिल कर लेंगे लेकिन आप सत्ता को बचाकर साथ जनम में विचारों को हासिल नहीं कर पाएंगे जो लोग अपने आपको बाबा सहब का शिश्य बताते हैं जो लोग फुले और पिर्यार का नाम लेते हैं उन सौदागरों से मैं साफ तोर पर समबात करना चाहता हूँ कि आप हमारे समाज के मासूम लोगों को बरगलाना बंद करिए और बंद करिए सक्ता के तलवे चातना हम सिर्फ सक्ता हासल नहीं करना चाहते हैं और सक्ता हकक अधिकार की गारंटी नहीं है एक बहुत सारे रास्टों में से एक रास्ता है बहुत सारे रास्तों में से सोचना पड़ेगा कि आपको अपनी राजनीत बचानी है या अपनी सत्ता बचानी है मैं बाबा सहाभ के बे इमान जेलों से कहना चाहता हूँ कि बाबा सहाभ को पढ़ो अगर बाबा सहाभ ने स्तीफा नहीं दिया होता हिंदू कोड बिल के विरोध में तो आज हमारे सामने बाबा साहब का कद इतना उंचा नहीं होता किन लोगों के लिए इस्तिफा दिया किन लोगों के लिए सत्ता छोड़ी हुरतों के लिए आदिवासियों के लिए दलितों के लिए पिछड़ों के लिए, अल्ब संख्यों के लिए, सताय हुए लोगों के लिए और बाबा सहब का वो इस्तीफा, सदियों की सीख थी, आज हमने उनके शिक्षाओं को रौंदा है इसलिए मैं कहरा चाहता हूँ, कि बंद कीजिए, उन लोगों की तरफ देखना, उम्मीद भरी आखों से, जिन लोगों ने सक्ता हासिल करने के लिए, हमारे और आपके सक्णों की सौदागरी की है च्या लगता है आपको, च्या लगता है, कि आज भारतिया जनता पार्टी के सारे संसद, सारे संसद, बहुजन हो जाएं, तो आपा रक्षन को बचा लेंगे, बचा लेंगे, नहीं बचा पाएंगे लखनव में जिस तरीके से, हमारे OVC और दलित भाईयों की पीट पर कोड़े बरसाए गए हैं, उनके लिए भारतिया जनता पार्टी में शामिल, बहुजन राजनीत करने वाले सारे नेताओं को शर्मिन्दा होना चाहिए क्या बात करते हैं आप, कौन सी बात करते हैं आप, मैं किसी मुगालते में नहीं हूँ, मुझे किसी भी दिन सत्ता और विचार में से एक को चुनना पड़ेगा, तो बेख़ौफ होकर मैं विचार को चुनूँ मुझे अच्छी तरह मालूम है कि किन लोगों के जरिये हम लोग यहां तक पहुँचे हैं, शहीद जगदेव को गोली इसलिए नहीं मारी गई थी, कि वो सत्ता पाना चाहते थे, गोली इसलिए मारी गई थी, कि वो विचारों की मन्जिल पाना चाहते थे, कर पूरी उन्हीं लोगों ने, जो आज बिहार की सत्ता में काबिज हैं, सत्ता से बाहर किया था, तब जब उन्होंने आरक्षन लागू किया 27 प्रतिशन, पहली बार, और यह बात इसलिए कह रहा हूं, कि कल को जब आप से कहे, कि सवान आरक्षन किसी महमानों ने लागू किया है, तो आप कहिएगा जूट, सवान आरक्षन हमारे कर पूरी बावों ने लागू किया था, तीन प्रतिशा, इसलिए किया था, कि उनके पास विचार था, आपके पास, राश्चियस वमसेवक संख की राजनीत के पास, कोई वैचारिक पक्ष नहीं है, इस समाज को आगे ले जाने का, दुनिया को आगे ले जाने का, और इसलिए वहाँ प्रचारक होते हैं, विचारक नहीं होते हैं, आरेसेस की राजनीत में विचार करना मना है, प्रचार करना पढ़ेगा आपको, अगर आप इसमें जाएंगे, गुलवलकर और हिटगवार ने जो लिख दिया, हि पूर्ख किसम के लोग, जाहिल किसम के लोग, हमारे लोगों को बरगला रहे हैं, कि अखंड हिंदू राष्ट बनेगा, वो हमारे लोगों को समझा रहे हैं, कि बांगला देश, पाकिस्तान, अफगानिस्तान, यह सब फिर से भारत का हिस्सा बना है, और वो यह कर पाते है क्योंकि उन्हें पता है कि हम बहुत पहले विचार पक्ष को छोड़ कर सत्ता की राजनीत कर रहे हैं करने लगे और इसलिए सत्ता के लालच में हमारे वो लोग जिन से हमने विचार पक्षता की उम्मीद लगाए बैठे थे वो उनके तन्वे चाहिए इस बात को बहुत महीन तरीखे से समझने की जरूरत है मेरे दोस्त मेरी माओं मेरी बहनों मेरे भजर्गों ये बात मैं इसलिए कह रहा हूं कि आपको पता नहीं है कि जिस राजनीत के साथी और शागिल्द बहुजन होने के नाम पर बिहार में जिन लोगों के साथ चले गए हैं उनकी राजनीत क्या है उनकी राजनीत मारने और काटने की राजनीत है उनकी राजनीत चीनने और जपटने की राजनीत है उनकी राजनीत सताने और तरपाने की राजनीत है और यह राजनीत शिक्षा की विरोधी है यह राजनीत बराबरी की विरोधी है यह राजनीत स मनुष्यता की विरोधी है और मैं में आलान करना चाहता हूं कि जीवन के तमाम सुख्ष विधाओं में याग लडाकर मैं मनुष्यता का पख्ष लूगा मैं नोगत। प्ख्षम मुझे नहीं मालूं कि क्यों हमारी तरफ के लोग मनुश्यता के विरोधी होते जा रहे हैं क्यों बहुजन के नाम पर आप लोग तंत्र के विरोधी होते चले जा रहे हैं आप आरक्षन के विरोधी होते चले जा रहे हैं आप विरोधी होते चले जा रहे हैं नियाय और समता के सिद्धांत के लेकिन यह कहना पड़ेगा कि हम इसके विरोध में हैं और इसलिए विरोध में हैं कि लोग तंत्र को खोकर सम्मिधान के रास्ते को खोकर मैं पूछना चाहता हूं कि जो लोग विहार से लेकर उत्तर प्रदेश में मध्य प्रदेश में राजस्थान में बाकी राजियों में बाबा बागेश्वर के पैरों में लोट रहे हैं अभी दो दिन पहले एक बाबा ने गलित औरतों के तुलना सुवरों से किया उसने कहा है कि सुर के पेट से कभी शेर का बच्चा पैदा नहीं हो सकता मैं उस बाबा का नाम नहीं लेना चाहता क्योंकि उसका नाम लेने से मेरी जुबान गंदी होती है लेकिन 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 ये पूछने की जरूरत है और चीख कर पूछने की जरूरत है यगर हमारी माओं और बहनों की कोक से सुवरों के भी बच्चे पैदा होते हैं तो वो शेरों को मात देंगे वो बागों को मात देंगे वो मनुष्य बनेंगे वो बेहतर मनुष्य बनेंगे और तुम्हारी गुंडा सोच का मुकाबला करेंगे मुझे पता है कि आप गालिया क्यों देते हैं मुझे पता है कि आप हमें बुरा भला क्यों कहते हैं आप इसलिए कहते हैं क्योंकि आप जानते हैं ये वो दोड़ है जिसमें आप हमारी सोच और समझ पर कबजा करके ही अपनी सत्ता बनाए रख सकते हैं और ये बात इसलिए कह रहा हूँ कि ये लोग क्यों कर पाते हैं ये लोग क्यों सोच पाते हैं ऐसा आप कहते हो कि सत्ता हासिल करना मेरा लक्ष है और बहुजन को केवल सत्ता हासिल करने से सब कुछ हासिल हो जाएगा जोट क्योंकि तुम्हारे हाथों से कलम चीन कर तुम्हारे हाथों में सत्ता की चाविया थमाई जा रहे हैं तुम्हारे हाथों से किताब चीन कर तुम्हें राज करना सिखाया जा रहा है तुम्हें महसूस कराया जा रहा है कि तुम राजा हो लेकिन असल में तुम्हें खुलाम बनाया जा रहा है मानसिक खुलाम आप सोचो कि किन लोगों के लिए निजी युनिवरस्टी खोली जा रही है आप पढ़ा लोगे क्या वशोका युनिवरस्टी में अपने बच्चों को एक साल की फीज कम से कम दस लाग रुपे है आप पढ़ा लोगे अपने बच्चों को M.E.T. युनिवरस्टी में आप पढ़ा लोगे अपने बच्चों को गरगोटिया युनिवरस्टी में नहीं लेकिन इस देश किसांदार विश्व विद्यालियों को जिसको बनाने में आपका कोई रूल नहीं है जवाहरला नहिरू युनिवरस्टी जामिया में लिया इसलामिया अलीगण मुस्लिम इनिवरस्टी इन सब विश्व विद्यालियों को और ऐसे तमामी विश्व विद्यालियों को एक खास पैटर्न के तहत बदनाम किया जा रहा है बदनाम इसलिए किया जा रहा है और आधा आपको समझा दिया गया है कि वहाँ अपने बच्चों को मत भेजना महाँ देश्व विद्यालियों में पहुँचने से उनको धिक्कत होती आप जाओ दिल्ली इनिवस्टी आपने प्रोफिसर रतनलाल का नाम सुना होगा जब आप रतनलाल के घर जाएंगे तो उनके घर से थोड़ी ही दूरी पर एक रिलैक्सो सेंटर है जब भी मैं उनके घर जाता हूँ मुझे वो रिलैक्सो सेंटर खटकता है और मेरी समझ मनहीं आता कि एक यूनिवरस्टी में जूते चप्पल बनाने वाली कंपनी का क्या काम हो सकता है वो जूते चप्पल का सेंटर नहीं है वो आपको जूता चप्पल मारना चाहते है और इसके लिए यूनिवरस्टी को ही जूते चपल की फैक्टिरी में बदलना चाहते हैं आपको अंदाजा नहीं कि हमको जहां खड़ा कर दिया गया है हमको जो बनाया जारा है हमको जो समझाया जारा है वो आखर में पहुंचेगा कहाँ उसका अंजाम क्या होगा उसका आने वाली नसलों पर असर क्या होगा इसलिए मेरे दोस्त मेरे भाई मेरे बजर्गों मेरी माओं मेरी बेहनों अपने आपको नहीं अपने आने वाली नसलों से नजरे मिलाओ अपने बच्चों से नजरे मिलाओ उन लोगों से नजरे मिलाओ जो तुम्हारी नजरों मे आख में आख ताल कर कह रही हैं कि हमें बचाओ हमें बचाओ हमें बचाओ लेकिन क्या आदमी को बचाना सिर्फ एक शरीर को बचाना है या फिर उम्मीदों को बचाना है विश्वास को बचाना है अधिकार को बचाना है समानता न्याय बंधुत्व जनपक्षदता को बचान कि जिस तरीके से जिस तरीके से हमारी विचार पक्षिता को हमारी विचार धर्ता के आगे मूर्तियां रखी जा रही है 22 चनवरी की राथ मैं दिल्ली के All India Institute of Medical Sciences एम्स के बाहर रात के साथे 11 बजे घूम रहा था कि आप अंदाजा लगाएंगे कि सड़क पर खुले आस्मान के नीचे सेकड़ों लोग खुटपात पर सो रहे हैं खुले आस्मान के नीचे जब दिल्ली का दाप्मान 4 डिगरी से नीचे था लेकिन उन्हें इलाज की जगा नहीं मिल रही है उन्हें सोने की जगा नहीं मिल रही हुने दवाईया नहीं मिल रही हुने डॉक्तर में असर नहीं है लेकिन फुटपात पर सो रहे हर आदमी के सिरहाने पर एक दिया जल रहा था 22 जन्वरी की रात उन्हें से ज्यादातर लोग दलिद थे पिछड़े थे आदिवासी थे पसमानदा थे हमारे लोगों को किन लोगों ने सिखाया कि तुम्हें अपने भीग मांगने की जरूरत है किताब रखने की जरूरत नहीं है किन लोगों ने सिखाया कि तुम्हें अपना धिकायर बचाने की जरूरत नहीं है तुम्हें अपने भीग मांगने की जरूरत है वो तमाम लोग चाहे वो किसी भी जाती के हो चाहे वो किसी भी संकुरदाई पंत और मजहम के हो चाहे वो मेरी ही जाती के हो चाहे वो दलित हो पिछड़े हो आदिवासी हो अगर उन्होंने हमें कलम चीन कर हमारे हातों से हमारे हातों में दिया थमा दिया है हमारे हातों मे अगर बत्ती मुंबत्ती किसी मंदिर का गंटा तमा दिया है वो हमारी नजरों में गद्दार है वो हमारी नजरों में गद्दार है क्योंकि हम अपनी शिक्षाओं में हम अपनी शिक्षाओं से समझाता करने को राजी नहीं है आज कुछ लोगों के साथ हो रहा है कल ज्यादतर लोगों के हाथों में अप लाठी और बल्लम देखें वो कौन लोग है जिने इस देश के 20 करोण लोगों के खलाफ मानसितर पर तयार किया जा रहा है वो कौन लोग है जिनके हाथों में लाठी और बल्लम धमाया जा रहा है वो कौन लोग है जिने त्रिशूल धमाया जा रहा है आपने सुना होगा आपने सुना होगा कि बिहार के नए उपमुख्यमंत्री जिने बहुचन कहते हुए बहुत सारे लोगों को नाज होता है उन्ह बाल मुन्डाने वाले हैं और इसके लिए उखने अयुद्ध्या पुझन ? तो आपको कर्व होता हो तो हूँ आप हुने बहुजन मानते हो तो माने आपको इस पर नाज होता हो तो हो मुझे नहीं होता है मुझे पता है कि वह जिस रास्ते पर देश को ले जाना चाहते हैं, वो जिस रास्ते पर बिहार को ले जाना चाहते हैं, जिस रास्ते पर नागरिक को मोड़ना चाहते हैं, वो रास्ता मेरा रास्ता नहीं है, वो रास्ता बाबा साहब दॉक्टर भीमरा वंबेटकर का रास्ता नहीं है, वो रास्ता पेरियार का रास्ता वो रास्ता शही जगदेव और जन्ना यकरपूरी ठाकुर का रास्ता नहीं है रास्ते आसान नहीं होते मेरे दोस्त नए रास्ते बनाने पड़ते हैं आपको अगर गड़े हुए रास्तों पर चलने की यादत पड़ गई है अगर आपको आलसी बना दिया जा चुका है तो आप फिर अपने घुलामी की तैयारी करिए मैं वैचारी काजादी की तैयारी करोगा लेकिन अगर आप चाहते हैं कि हमारा और आपका रास्ता एक हो अगर आप चाहते हैं कि हम सिर्फ अपने लिए नहीं अपने आने वाली नस्लों के लिए रास्ता बना कर चलें, तो हम और आप चलिए मिलकर एक नेया रास्ता बनाते हैं। कौन नहीं जानता कि उत्तर प्रदेश की राजनीट में कौन किसके साथ समझोते कर रहा है। कौन नहीं जानता कि भारतिय जनतापाती क्या उत्थान के पीछे कौन लोग है आपको इसमें कोई बहुजन राज नहीं दिखाई दे रही हो तो दिखाई दे मुझे नहीं दिखाई देती हैं मुझे इसमें समझाता परस्ती दिखाई देती हैं सौधागरी दिखाई देती ह किसे भी कीमत पर अपनी बेटियों अपनी बहनों अपनी माओं अपने दोस्तों अपने नौजवानों अपने भुजर्गों के लिए समझाता करने को किसी से भी एक धुरभी नासी नहीं चाहे इसके इवज में कुछ भी हासिव होती है आपको कुर्बानिया देनी अपने साथ लड़ना ही पड़ेगा आपको पता है दुनिया में सबसे कठीन लड़ाई कौम सी होती है दुनिया में सबसे कठीन लड़ाई होती है अपने आप से लड़ना अपनी सीमाओं से लड़ना अपनी चलताओं से लड़ना अपनी अवरोधों से लड़ना मैं एक मर पारूचाग रूप उदार हो जाएं लेकि धोड़ा सास्त्री विरोध हमारे भीतर बचा रहे हैं मर्द बुनियादी तोर पर आर्टों का विरोधी होता है हम सीख रहे हैं और तो को अपने समान महसूस करना यही वज़ा है कि इस हौल में भी पुर्शों की तादाद कि हमारे पुश औरतों को अपने बराबर का दर्जा देने को तयार नहीं है इस संसार में मैं हमेशा कहता हो और बार बार कहता हम यहितनी भी जितनी भी खुब्सूरक चीजे हैं, साफ हवा हैं, पानी हैं, फूल हैं, जरने हैं, बागीचे हैं, शांती हैं, वो सब, सब के सब केवल और केवल औरतों की वज़े से हैं, और जितनी भी खराब चीजे हैं, युद्ध हैं, अशांती हैं, फूरता हैं, गंदगी हैं, बेइमानी हैं, उचक्कापन है बराबरी के दाइरे का विस्तार करना पड़े पढ़े मैं आपको خुश करने के लिए को खुश करना नहीं है हमारा काम उन बातों को आपके सामने रखना है जिससे कोई नई राह बंती हुई दिखाई दे जिससे समझ में आए कि हम कहां पहुँचना चाहते थे जिससे समझ में आए कि हम कहां से चले थे इसलिए आखिर में मेरे भाई मेरी माओं मेरी बहनों मेरे साथियों सिर्फ एकना कहना चाहता हूँ कि जरूरी नहीं है कि हम सत्ता हासिल करें जरूरी है कि हम समझधारी हासिल करें जरूरी है कि हम विचार हासिल करें अगर आपको दिये और कलम में से एक को बचाना पड़े तो आप पहले कलम को बचाना दिये की लौकों बुज़ने देना दिया फिर भी जलेगा और दिये का मतलब किवल ज्यान कर दिया होता है यह तमाम बाबाओं की कतारे जो लग रही है वो इस देश के समभिधान के खिलाफ है वो समानता न्याए बंधुत्यों के विचार के खिलाफ है इस पूरे देश में किसी का भी काम किसी भी बाबा के बिना चल सकता है घंटा बाबा, जुम्टा बाबा, चंटा बाबा, कंप्यूटर बाबा, फना बाबा, चिला बाबा किसी भी बाबा के बिना चल सकता है इस देश में अगर किसी एक बाबा के बिना किसी का काम नहीं चल सकता तो हमारे बाबा सहाब भी लागाँ बिट करे इसलिए तमाम बाबाओं को खारिज करो ताकि हमारे एकलोते बाबा को बचाया जा सके इसके अलावा अपने आप के बचाने का इस देश को बचाने का समानता न्याय और बंधुत्तों के विचार को बचाने का कोई रास्ता नहीं है तो करा के दंगा जला के बस्ती मुवजा बाटता है जो अब उठो के मिल जुल कर हमको उसका खाना खराल करना बहुत बहुत शुक्रिया आपने बुलाया